कानपुर दिहाग में अकबरपुर पुलिस ने एक अधैड उम्र के व्यक्तिGO गांजे के साथ ग्रफतार कर चालान कर दिया थाना अकबर्पुर के चौकी रनिया प्रभारी रजनीज कुमार वर्मा की पुलिश टीम ने चापे मारी कर 5 किलो ग्राम गांजे के साथ एक अधेड को ग्रफतार कर जेल भेज दिया आपको बता दे कि चौकी प्रभारी रनिया रजनीस कुमार वर्मा को मुक्विर से सूचना मिली थी कि एक अधेड उम्र का व्यक्ती भारी मातरा में मादक पदार्थ लेकर चौराहे के पास खड़ा हुआ है चौकी प्रभारी ने देरी ना करते हुए पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुचे तो पुलिस को देख अधेड उम्र का व्यक्ती भागने का प्रयास करने लगा उसके पास पांच किलो ग्राम अवैद गांजा बारामद हुआ जिसके बाद पुलिस ने उससे पूच्छ टाच की और उससे गांजा सप्लाई करने की बात को कबूलते हुए उसने बताया कि उसका नाम अजमेर सिंग है वा मूल रोप से कानपुर देहात के अगबरपुर के ग्राम उम्रन का रहने वाला है और वहीं से लंबे समय से गांजा सप्लाई करने का काम करता था उसके उपर कई मुकद में भी पंजीकरत है चेतरा अधिकारी अगबरपुर प्रभात कुमार नहीं बताया कि अगबरपुर पुलीस नियाले में प्रस्तुत कर उसे जेल भीजा जाएगा